अगले 24 घंटे में होगा पर्दापाश आपने परी को मारने की कोशिश की है यह तो क्या बूल रहे हैं? मुझे पूरा यकीन है कि आपने परी को धका मारा ताकि वो पानी में डूपके मर जाए परी राजीव और नीटी की पलटने वाले है जिंदगी यह आने वाला है शो में बड़ा ट्रिस परी की इसमें क्या गलती है? अब मैं परी से शादी कर लेता हूँ जो उसके हक है क्योंकि राजीव ने परी से धोके से शादी भी करी थी उसकी जमीन हडपने के लिए तो राजीव को अब रियलाइज हो रहा है कि यार परी मेरे घरवालों के लिए इतना कुछ करती आई है तो अब ये सब कुछ परी डिजर्ब करती है तो मैं परी का साथ दोंगा क्या कि लिए करेती दोंगा कर लेते हैं अब याहान पर निटी आती परी की पास कि नहीं-नहीं तू शादी मत कर तू महान बन कर दिखा लेकिन परी कहती है अब तो यह शादी में नहीं रोकँगी ये शादी होके रही तो निती भी कहती है working तो ठीक है देख लेते हैं ये शादी होएगी या पर नहीं कि निती के मन में तो कुछ प्लाइनिंग चली रही है वह से ये भी भरोसा है कि राजी मेरा ही है और मेरे पास ही आएगा उसे बहुत प्यार करता है आप परी को रास्ते से हटाने के लिए निती देने वाली है परी यहां पर बीच का एक खेल जो चल रहा है यह थोड़ा बोरिंग हो रहा है इसे आप क्या कहते हैं सीरियल के बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताए अपनी राए और कर दीजी चानल को सब्सक्राइब